तो हेलो गाइस, हमारा इंसानी दिमाग एक ऐसा एडवांस और पावरफुल नेचुरल मशीन है जिसके हेल्प से हमने ना सिर्फ अपने आसपास मौजूद सभी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ों को समझा और जाना है, बल्कि आउटर स्पेस के बारे में भी हमने बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर किया है। और इसी ओर में हम इंसानों ने खुद को भी समझने की भरपूर कोशिश की है। एंड नो डाउट कि आज हम अपने ब्रेन और बॉडी के बारे में बहुत ज़्यादा जानते हैं in comparison to ancient time, क्योंकि आज हर सब्जेक्ट की पर्टिकुलर स्टडी की जाती है, एक्सपेरिमेंट्स होते हैं एंड मेनी मोर थिंग्स। और बिल्कुल आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं न्यूरो साइंस के बारे में, जो ह्यूमन ब्रेन को समझने में हमारी काफी हद तक मदद करता है। So stay tuned with logical funda and without any extra delay आइए शुरू करते हैं। वेल गाइस, बेसिकली न्यूरोसाइंस, जिसे न्यूरल साइंस भी कहा जाता है, स्टडी करता है हमारे नर्वस सिस्टम के ऊपर। मतलब हमारा नर्वस सिस्टम कैसे काम करता है, उसका स्ट्रक्चर कैसा है एंड हाउ इट डेवलप्स। हमारे ब्रेन में बिलियंस ऑफ न्यूरॉन्स मौजूद है जो इन्फॉर्मेशन को मैसेंजर की तरह ट्रांसफर करते हैं। ये सारे न्यूरॉन्स आपस में कनेक्टेड होते हैं और इन न्यूरॉन्स का पाथ बहुत इफेक्टिव होता है हमारे इंटेलिजेंस और क्रिएटिविटी के लिए, क्योंकि हमारी इंटेलिजेंस इस बात पर डिपेंड करती है कि आखिर ये न्यूरॉन्स आपस में किस तरीके से जुड़े हुए हैं और इसीलिए इनका स्ट्रक्चर भी चेंज होता रहता है। न्यूरॉन्स के अलावे न्यूरोसाइंस होल नर्वस सिस्टम की स्टडी करता है। न्यूरोसाइंस में साइकोलॉजी एंड बायोलॉजी जैसे ब्रांचेज की भी स्टडी इन्वॉल्व है, ताकि learning, memory, behaviour and perception जैसे फैक्टर्स को और बेहतर समझा जा सके। अगर हम इस सब्जेक्ट के हिस्ट्री पर गौर करें तो बहुत पहले से ही लोगों ने इसे एक्सप्लोर करना शुरू कर दिया था, क्योंकि 1700 बीसी के आसपास इजिप्शियन को थोड़ी बहुत नॉलेज थी related to human brain and their disorder. And इसके अलावा कुछ Greek philosopher Plato and Aristotle ने भी इसके बारे में जिक्र किया हुआ है। और आज के टाइम में भी लोगों का इंटरेस्ट लगातार बढ़ता जा रहा है ब्रेन एंड उसके फंक्शंस को लेकर, और इसी इंटरेस्ट के कारण कई सारी ऑर्गेनाइजेशन की शुरुआत हुई है रिलेटेड टू न्यूरोसाइंस। और वाकई में न्यूरोसाइंस हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि अगर हम अपने ब्रेन के वर्किंग फंक्शंस को समझ पाए तो हम हमारे ओवरऑल परफॉर्मेंस को और बेहतर बना सकते हैं, क्योंकि हमारी हर एक्टिविटी पे इसी का कंट्रोल होता है, है ना। जैसे कि हमारी सेल्यूलर सर्किट हमें पढ़ने और बोलने के लिए कैसे एबल बनाते हैं, हम दूसरे इंसानों के साथ बॉन्ड कैसे बनाते हैं, हम कैसे कुछ नया सीखते हैं और उस इंफॉर्मेशन को अपने अंदर स्टोर कर पाते हैं, हमें कभी दर्द और कभी मोटिवेशन का एहसास होता है और कैसे हम खुद को मोटिवेटेड रख सकते हैं, एंड मेनी मोर थिंग्स जिसके पीछे के हम एक साइंटिफिक रीजन को जान पाते हैं बिकॉज ऑफ न्यूरोसाइंस। लेकिन आज भी किसी को ये बात एग्जैक्टली पता नहीं है कि हमारा ह्यूमन ब्रेन काम कैसे करता है। तो गाइज ये थी एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट न्यूरोसाइंस, जिसमें हमने कुछ बेसिक चीजों के ऊपर डिस्कस किया। एंड आई होप आपको वीडियो पसंद आया और वीडियो में बताई गई सारी बातें आपको क्लियरली समझ आई होंगी। तो बस आज के लिए इतना ही। बाकी वीडियो को लाइक करना और नीचे कमेंट्स में कमेंट करके जरूर बताना वीडियो आपको कैसी लगी। And also do not forget to subscribe. जय हिंद।